साथियों, 21 सदी में भारत की यही एक्ता, भारतियों की यही एक्ता, भारत के विरोधियों के सामने सबसे बड़ी चुनोती है। मैं आज राष्ट्री एक्ता दिवस पर प्रत्ते एक देश्वासी को देश के समक्ष मौझूद यह चुनोती याद दिला रहा हूं। कई आए कई चले गए, बड़े-बड़े सपने ले करके, बड़े-बड़े मकसद ले करके आए थे। और फिर भी बात तो यही निकली, कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी। भाईयों भहनों, जो हमसे यूत नहीं जित सकते, वो हमारी इसी एक ता को चुनोती दे रहे हैं। हमारी एक ता के बीच छेद करने की कोशिशे कर रहे हैं। अलगाव को उभारने का प्रयास करते हैं। हमारी एक ता के भाउ को चुनोती दे रहे हैं। सद्यों से संजोई हुई हमारे भीतर समर्थ बंद करके जीवित रही एक ता को ललकारा जा रहा है। लेकिन वो भूल जाते हैं कि सद्यों के ऐसी ही कोशिशों के बावजोत हमें कोई मिटा नहीं सका। हमारी एक ता को कोई परास्त नहीं कर सका। और इसलिए साथ यहों जब हमारी विवीदताओं के बीच एक ता पर बल देने वाली जो भी बाते होती हैं वो इन ताकतों को मुझ तोड जवाब देने का सामर्थ रखती हैं और उन्हें जवाब मिलता भी है। जब हमारी विवीदताओं के बीच हम एक ता के मार्थ पर चलते हैं तो इन ताकतों को चकना चूर कर देते हैं और इसलिए हम एक सो तीस करोर भारतियों को एक जुट रहकर ही इनका मुकामला करना है। और यही सरदार बल्लब भाई पटेल को सच्ची स्रद्धान्जली है। हमें इसके हर इमतहान में सफल होना है। ऑ्रो नहरा इंड़ होना है। इसके होना है झालाव बल्लब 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 यहीं सब्गतों को आटेंज़ हैं